हेलो दोस्तों, तो आज हम समझे वाली है, gas turbine के बारे में बहुत easy topic है, बहुत easy topic है तो कुछ इस तरह का देखता है, देखिए भाई साब, gas turbine इसकी working के बारे में समझेंगे, मेंली हमारे पास इसके components कौन कौन से है, तो इस तरह का देखता है, ये internal view है यह internal view है जहां पे हम इसके बारे में समझें देखिए यह सबसे ज़्यादा mean बात जब हमें पता लगता है कि यह use कहां होता है तब curiosity ज़्यादा आती है use कहां होता है तो वो हम पहले देख लिए ताकि हमें थोड़ा सा पता लगे देखिए आप देखोगे तो plane के side में यह बड़ा सा लगा होता है यह भाई सब gas turbine लगी होती है यह gas turbine लगी होती है जो क्या इसको propel करती है आगे की और धक्का देखती है ठीक है actually action पीछे की और reaction हमें आगे मिलता है जहाज आगे चला जाता है और aeroplane आगे की और चला जाता है इसमें भाई सब बहुत सारी बड़ी बड़ी turbines लगी हो ही है तो उसकी help से मतलब हमारे पास gas है एक तरफ और turbine है gas turbine को move करती है उसके help से हमें यहाँ पे propulsion मिलता है तो यह बात थोड़ी समझाई अब हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और चीजों को भी समझेंगे यहाँ पे समझाज़ेगा चादा देखे हमारे पास इसमें main part जो है वो है यहाँ पे compressor वो है यहाँ पे compressor air जो है intake करेगी अंदर यहाँ से आएगी यहाँ से आएगी सामने से अंदर आती है तो यह लगाज़ी है यह एरो प्लेन का आगे जा रहा है और यहाँ से जहाँ से अंदर आ रही है air अंदर आ रही है सामने से और यह जो compressor है यह हमारे पास इतना से blades हैं और यह compress कर रहे हैं air को एर को compress क्यों करना है भाई साब हमने उस एर को use करना है कहां पर use करना है वो use करना है combustion chamber में combustion chamber का मतलब क्या है यहां पर अब air क्या आई compress होकर compress होकर air आई और इसके अंदर fuel आया fuel और air हमारे पास आई तो भरी चिंग्यारी चाहिए उसको एक था तो blast होगा वहां पे और वो blast क्या करेगा इस turbine को घुमाएगा और exhaust gases जो है वो यहां से बाहर निकल जाएंगी और वो exhaust gases जब पूरी speed से बाहर निकलेंगी तो aeroplane हम जहां पे power generation करना चाहते हैं तो वहां पे gas turbine यूज किया सकती है तो कोई problem नहीं है इसमें ठीक है वो अलग लग है कि फाइदा क्या है नुक्सान क्या है कहां यूज कर सकते हैं हानी वो अलग topic होगा तो यह एक चीन नोट करना यह compressor और यह turbine एक ही shaft के उपर लगे हूँ है एक ही shaft के उपर लगे हूँ है तो भाइसाँ क्या हो रहा है तो यह कुछ इस तरह से है कि एक बार आपने compressor को starting देना है एक बार compressor ने मतलब starting आपने देना है compressor चल गया compression से यहाँ पर ignition हो गया ignition हो गया इसके बार turbine के उपर strike करा अब turbine ने ही compressor को चला देना है बस मतलब समयरे हो टर्बाइन ने ही कंप्रेसर को चुलाना है और आग जो निकलेगी धुआ जो निकलेगा इतना फास्ट निकलेगा वहां से तो वो हमारे पस क्या है फाइदा देता है जब हम एरो बलेन का केस देखते हैं और टर्बाइन अगर घूम रही है तो इस शाफ्ट के साथ हम कोई भी जनरेटर लगा कर अल्टरनेटर लगा कर इलेक्टिसिटी प्रिड्यूस की जा सकती है इसकी हर्प से तो यहां पे मैं दुबारा दिखाऊंगा अब आपको थोड़ा सा ज्यादा समझाएगा अब देखिए यह जो आग जल रही है कंबस्चन चेंबर के बाद आग चल दिया तो आप देखो यहां से ऐसे निकलता है यह देखिए तो इस तरह से गैस टरबाइन को आप समझे सकते हैं इस तरह से समझे सकते हैं और यहां पे भी यह देखना अब इसका इंटरनल व्यू अब आपको समझाएगा यह है कंप्रेसर यह देखिए कंप्रेसर यह आगया कंप्रेसर यह आगया टरबाइन और यहां पे कंबस्चन हो रहे हैं देखिए combustion के बाद जो धुआ है हम कहेंगे gas तो gas हमारी strike करेगी turbine के उपर और वहां से देखिए अब निकल रहा है धुआ यहां से निकल रहा है exhaust gases यहां से निकल रही है तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं देखिए यह system इस तरह से चलता है I hope कि यह चीज आपको समझागी होगी ठीक है तो यह gas turbine होता है एक पर यहां पर भी देख लीजी आगे तो यहां पर भी वही system हमारे पास ठीक है इस तरह आप इस चीजों को समझ सकते हैं अब आजाते हैं आगे अब इसमें जो turbine में हमारे पास gas turbine में यहां पर दो तरह के system आजाते हैं एक होता है open cycle open cycle क्या है देखिए हमारे पास क्या किया हुआ है air आ रहा है बाहर से open air और air जब आएगा तो compressor में यहां पर आएगा compression होगा compression के बाद यह air जाएगी अंदर combustion chamber में combustion chamber में जहां पर हमारे पास fuel आएगा और यह ignition मिलेगी और यहां पर एक धमाका होगा और एक blast होगा और यहां पर gases बनेंगी और वो gases आगे जाएंगी और यहां turbine को गुवाएंगी और जो gases उसके बाद रह जाएंगी मतलब exhaust gases और यहां से exhaust gases जो है वो यहां से बाहर निकल जाएंगी open air में हम इसको छोड़ देंगे तो यह हमारे पास होता है open cycle open cycle हमारा यूज होता है aeroplane में खास करके क्योंकि वहां पे हमारे पास air की कोई कमी नहीं है भई जतनी मर्जी air उठाओ को दीक करती है इसी को तोड़ना दोबारा यूज करना है इसी को यूज करने के जुरुत नहीं है हमें तो ये open cycle आ जाता है तो बात थोड़ी से समझागी हुगा आपको सिंपल है ये बात अब देखिए हमारे पास ये system जो है इसके इलावा दूसरा आता है close system तो मैं आगे चलता हूँ और इसका भी यहां इसी को हम use कर लेते हैं इसी को हम use कर लेते हैं और हमारे पास आजएगा ठीक है यहां पे आजएगा तो इसको हम यहां रख लेते हैं और इसका भी एक copy बना लेते हैं तो यहां आजएगा और इसको हम यहां रख लेते हैं अब देखिए हमारे पास क्या है कि अब system क्या होगा अब system सिर्फ close system में हमारे पास यह आ जाएगा कि अब जो close करने के लिए चाहिए ना वो इन दोनों को सिर्फ connect करना है आपने इन दोनों को connect करना है बस मतलब जो exhaust आ रहा है हमारे पास गरम हवाएं आ रही है गरम exhaust आ रहा है उसी को हम यहां पे combustion के लिए use कर रहे है मतलब हमारे पास उसमें क्या कर रहे है हम इसको use कर रहे हैं उसी cycle में रख रहे हैं उसको उसी cycle में रख रहे हैं और यह क्या है हमारे पास देखे इसमें gas turbine में एक चीज याद रखे हैं हमेशा gas turbine में आप चीज याद रखेंगे कि इसमें कोई भी phase change नहीं होता, कोई भी phase change नहीं होता, phase change कौन से वाले में होता है, phase change जैसे की stream turbine है, तो thermal power plant में आप देखोगे, तो rankine cycle में अगर आप देखोगे, तो वहाँ किया पानी से पहले stream बन रहा है, stream से पर पानी बन रहा है, इसी तरह चलता है, तो इसमें नहीं, इसमें तो हमारे पास जो phase है, वही रहेगा, क्योंकि gas है तो gas ही रहेगा हमारे पास, तो यह जो cycle system है, इसके अंदर हमारे पास क्या आता है, open cycle और यह आ जाता है, closed आ जाता है, closed, तो यह बंद है, लेकिन एक चीज बहुत खतरना कहीं यहां पे, वो है कि भाई साब जब य जादा, उसका volume आपको पता ही है, जैसे देखिए, जैसे जैसे कोई चीज गरम करते हैं, तो उसका volume बढ़ता है, अगर volume हम बढ़ा हुआ यहां पे देंगे, तो भाई साब इस compressor को, उसको compress करने में जादा दम लगेगा, अगर मेरे पास इतना volume है, इसको मैंने compress करना है, easy, यहां से यहां, अगर मेरे पास इतना volume है, तो यहां से यहां लाने में compress करने में time लगेगा, जोड जादा लगेगा, तो भाई साब compressor की जान निकल जाएगी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहां पे इसको ठंडा करके यहां पर लाना पड़ेगा, तो बीच में हम क् exchanger लगाएंगे, heat exchanger लगा देंगे, क्या लगा देंगे, heat exchanger लगा देंगे, जो क्या करेगा, इसमें से heat जो है, वो निकाल के बाहर फैंक देगा, heat गर्मी जो है, वो निकाल के बाहर फैंक देगा, ठंडी हो जाएगी, ठंडी जो होती है, भाई साब, air, उसका volume कम होता है, अब compressor को काम करना असान हो जाएगा बास समझाई तो अब काम करना असान हो जाएगा तो इसके जो हमारे पास PV डाइगरम और TES डाइगरम दूनों बहुत important है यहाँ पे हमारे पास close system जो होता है वो हम जहां पे electricity generation करने हैं वहाँ पे हम close cycle का use करते हैं थोड़ा समझाया आगे चलते हैं अब देखिए हमारे पास जो इसमें डाइगरम बनता है तो उसके लिए PV और TES डाइगरम दो बनेंगे ठीक है दोनों हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक ड्रॉ करता हूं ठीक है और यह PV डाइगरम और TES ड TES डाइगरम टेपरेचर और एंट्रोपी के बीच का डाइगरम ओके तो स्टार्ट करते हैं जल्दी से लिख लीजे इसको तो आपको क्या करना है एक बार ध्यान से देखना तो मैं आपको यहाँ पी समझा देता हूं ठीक है यहाँ पे समझा देता हूं पहले क्लो साइकल में मेरे भाई सहाब जो काम होने हैं वो हमें अगर पता लग जाए कि कौन सा काम कहां पर हो रहा है देखिए इसमें तो प्रेशर बढ़ रहा है यह तो साफ दिख रहा है कि इसमें प्रेशर बढ़ रहा है काम का है प्रेशर ही बढ़ाना है और यहाँ पर प्रेशर कम हो र है तो यह जो compression और हमारे पास turbine में expansion है यह दोनों isentropic process होगी isentropic जिसमें entropy जो है हम constant रखने की कोशिश करेंगे ideally हमारे पास isentropic होगा यह भी हमारे पास क्या होगा isentropic isentropic और यह जो हमारे पास दो processes हैं यह हम क्या करते हैं constant pressure पर constant pressure पर हम यह काम करेंगे ओके constant pressure पर बात समझागी जब आपको यह चीज़ समझाती है न तो आपको दूसरी चीज़ों की clarity मिल जाती है कि हमारे अच्छा इसके साथ का ही है अब हम बात समझानी चाहिए कि compression हो रहा है तो volume कम होगा बात समझागी है अब हमारे पास वापिस आ जाते हैं हम pv diagram मनाते हैं तो हमारे पास क्या है सबसे पहला point हम यहां से शुरू करेंगे ओके यहां से शुरू कर लेते हैं यहां से कि सरु आपने तो आपने वन लिखा है उसमें तो टू लिखा हुआ है वान से टू हमारे पास जब जा रहे हैं तो क्या हो रहा है कि हमारे पास वॉल्लिम कम हो रहा है और प्रेशर राइज हो रहा है देखो वॉल्लिम कम हो रहा है और प्रेशर बढ़ रहा है तो मतलब इस त तरहां से एक straight line आएगी क्योंकि pressure constant है 3 पे भी उतना ही है 2 पे भी उतना ही compression है मतलब हमारे पास pressure उतना ही है ठीक है बात समझागी अब again turbine में जब strike करेंगे तो हमारे पास क्या होगा हमारे पास ये इस तरह से volume increase होगा मेरे भाई volume increase होगा ठीक है इसे थोड़ा साच्छा बना ले तो ये volume जो है इस तरह से increase करेगा volume increase pressure decrease तो four point हमारे पास यहाँ पे आजएगा four point आगया अब हमारे पास next क्या है इसी को बापस यहाँ पे ले के आना है ले के आने के लिए हम क्या करेंगे हम यहाँ से यहाँ एक constant pressure line बनाएंगे क्या मनाएंगे constant pressure line और यहाँ पर इस तरफ यह इस तरफ और यह इस तरफ यह कौन सा है हमारे पास यह है clockwise और आपको पता होना चाहिए कि clockwise direction में जब हमारे पास कोई diagram चलता है तो वो कौन सा होता है work producing होता है यह आपको पता है ना यह चीज आपको पता होना चाहिए तो आप मेंसे कोई भी बच्चा अगर लगता है कि आपने जए का प्रपेशन करना है आपने कुछी exam का प्रपेशन करना है कोई भी जए का exam, AE का exam है तो आप मेरी app download कर सकते हैं यह तो सिर्फ demo है यह चोटा मोटा demo है आप पूरा जो course है वो app में ले सकते हैं अब आजाते हैं यह बास समझागी अब हमारे पास TS diagram TS diagram भी असान है दोगे भाई साब अगर आपको दिमाग छोटा सा आपने यूज करना है कि हमारे पास माल लेजिए 1 से 2 है 1 से 2 क्या हो रहा था? compression compression कौन सी थी? isentropic अब हमें पता है कि isentropic process जो है वो इसमें entropy इस तरह सीधी होगी क्यों होगा? क्योंकि entropy 1 पॉइंट और 2 पॉइंट पे same होनी चाहिए 1 और 2 पॉइंट पे same होनी चाहिए यहाँ बे तो एक straight line बनेगी मेरे से अगर straight ना बने तो आप बना लेना तो 1 से 2 जो point है वो exact straight line होनी चाहिए तो होनी चाहिए मतलब यह idle process है हमारे पास अब हमारे पास 2 से 3 हम देखे तो मैं यहाँ लिख भी देता हूँ यह देखे यह क्या है? compression हो रही है यहाँ पे compression हो रही है यहाँ पे combustion chamber है यहाँ पे turbine के अंदर यहाँ पे turbine पे expansion हो रही है और यह वापिस हमारे पास दुबारा हम वापिस हुआ ही पे लेके जा रही है और वहाँ पे heat exchanger भी लगाया हूँ है हमने heat exchanger लगाया और वहाँ पे हमारे पास out हो रही है heat तो यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं तो यहाँ पे लिख भी लेना आप मेरे भाई तो यहाँ पे heat reject हो रही है heat reject और यहाँ heat add हो रही है heat add हो रही है पास समझागी और यहाँ पे हमारे पास क्या है कि work in हो रहा है work in और यहाँ क्या है work out हो रहा है work out कि constant pressure वाला अब constant pressure वाले को बना ले के लिए हमारे पास क्या आएगा तो इसको इसी से बना लेते हैं तो यहाँ पर इस तरह से जाएगा उपर क्यों तो उसमें क्या होगा कि हमारे पास अचानक सी combustion chamber में अचानक से temperature बहुत rise होगा और entropy भी increase होगा उसका और दूसरा हम इसमें case में आजाते हैं और दूसरा हमारे पास क्या है यहाँ पर आजाते हैं और आगे क्या है टू से थ्री आने के बाद थ्री से फॉर थ्री से फॉर तो थ्री से फॉर हमारे पास क्या है यह दिखे टरबाइन में टरबाइन में हमारे पास strike करते हैं तो isentropic तो 3 से 4 हमारे पास आ जाते हैं ओके last रह गया और last हमारे पास इसी तरह आ जाएगा भाई साब यह हम इससे बना लेते हैं जी तो यह हमारे पास इस तरह से आगेगा तो यह color शायद दिखनी रहा होगा आपको तो मैं किसी और color का use कर लेता हूँ तो यह हमारे पास इस तरह से आजेगा तो यह हमारे पास PV और TS डाइगरम बन रहा है 1 से 2 हमारे पास फिर से मैं लिख देता हूँ एक बार तो यहां पे compression हो रहा है isentropic compression हो रहा है isentropic compression हो रहा है और यहां पे combustion chamber में हम heat add कर रहे है heat add कर रहे है in दे रहे है और यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे work out हो रहा है यहां पे क्या है work out हो रहा है तो यहां पे turbine है और यहां पे क्या है हमारे पास यहां पे heat out हो रहा है out reject हो रहा है हमारे पास और यह heat exchanger यहां पर क्या है? वर्क इन हो रहा है, वर्क इन हो रहा है. तो यह हमारे पास पी वी और टी ऐस डाइगराम, प्लीज इसको बना लीजे और अगर आपको यह चीज़ समझा यह तो एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो, कुछ जाता तो नहीं है, वो गड़ता तो नहीं है, ए आपकी एप डाउन्डोड कर सकते हैं, आप डाउन्डोड जो करेंगे उसमें आपको सारे गोर्से मिल जाएंगे, आप मेर बस जई की त्यारी कर सकते हैं, थैंक यू सो मच, नेक्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे